RPF कांस्टेबल ने बंदूक दिखा बुर्का पहने महिला से लगवाया था धार्मिक नारा। रेलवे सुरक्षा बल के कांस्टेबल चेतन सिंह ने 31 जुलाई की सुबह जयपुर मुंबई एक्सप्रेस में चार लोगों की कथित तौर पर गोली मारकर हत्या कर दी थी। अब जांच में सामने आया है कि उसने बुर्का पहने हुए एक महिला को धमकाया था और बंदूक की नोक पर उसे जय माता दी कहने के लिए मजबूर भी किया था। आरोपी कांस्टेबल चेतन सिंह ने बी थ्री कोच में बुर्का पहनी महिला को अपना निशाना बनाया। रिपोर्ट के अनुसार महिला ने अपने बयान में बताया है कि चेतन ने उस पर बंदूक तान दी, फिर उसे जय माता दी कहने के लिए मजबूर कहा है। जब महिला ने ऐसा किया तो आरोपी ने उसे कथित तौर पर जोर से जय माता दी कहने के लिए कहा। रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि इसके बाद महिला ने कथित तौर पर उसकी बंदूक को धक्का मारा, फिर उसने आरोपी से पूछा कि तुम कौन हो। इस पर चेतन ने उसे धमकी दी कि अगर महिला ने उसके हथियार को छुआ तो वो उसे मार देगा। जानकारी के लिए बता दें कि पुलिस ने उस महिला को पहचान कर ली है, साथ ही उसे मुख्य गवाह भी बना लिया है। महिला के बयान भी दर्ज किए गए हैं।